Hello friends, welcome back to my channel ASE English Academy. और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं इंग्लिश के कुछ कंफ्यूजिंग Words, मतलब कुछ उलझाने वाले शब्दों के बारे में, जिसके कारण स्टूडेंट्स ही नहीं हर कोई बहुत परेशान रहता है। तो आज का हमारा पहला वर्ड है बर्थ, जिसका मतलब जन्म होता है और इसकी स्पेलिंग होती है B I R T H. और दूसरा है बर्थ, जिसका मतलब होता है ट्रेन में सोने की जगह, जिसकी स्पेलिंग होती है B E R T H. इस तरह के Words को Homophones बोलते हैं, जिसकी आवाज़, जिसकी साउंड एक जैसे ही होती है लेकिन मीनिंग अलग-अलग होती है या एक जैसी भी हो सकती है। हमारा दूसरा वर्ड है ब्रेड, जिसका मतलब रोटी या डबल रोटी होता है और spelling B R E A D होता है। दूसरा वर्ड है ब्रेड, जिसका मतलब चोटी होता है लेकिन इसका spelling B R A I D होता है। इन दोनों का साउंड एक जैसे है पर इसकी मीनिंग और स्पेलिंग दोनों अलग-अलग है। हमारा अगला वर्ड है डिसीज, जिसका मतलब मृत्यु होता है और इसकी स्पेलिंग होती है D E C E A S E. और दूसरा वर्ड है डिजीज़, जिसका मतलब रोग होता है और इसकी स्पेलिंग होती है D I S E A S E. अगला वर्ड है डेजर्ट, जिसका मतलब रेगिस्तान होता है। और दूसरा वर्ड है डिज़र्ट, जिसका मतलब भोजन उपरांत मिष्ठान होता है, मतलब भोजन के बाद जो मिठाई खाई जाती है वो। हमारा अगला वर्ड है डाई, जिसका मतलब मरना होता है। और एक और डाई है जिसका मतलब रंग होता है, लेकिन दोनों का स्पेलिंग अलग-अलग है। एक का स्पेलिंग है डी आई ई और दूसरे का स्पेलिंग है डी वाई ई। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you very much for watching this video. Keep practicing and keep learning.